दोस्तों, बरसात का मौसम शुरू हो चुका है और अभी तक जो पौधे हमारे गर्मियों में झुलस रहे थे, अब उनमें नई जान आने लगेगी। तो बारिश का पानी आप सभी को पता है कि हमारे पौधों के लिए कितना ज़्यादा लाभदायक होता है। इससे हमारे पौधे में रुकी से रुकी पौधे की ग्रोथ स्टार्ट हो जाती है। लेकिन इसमें ज़रूरी बात यह है कि कोई भी चीज़ ऑटोमेटिक नहीं होती, इसमें कुछ चीज़ों का ख्याल आपको रखना है, तभी आपको बारिश का लाभ आपके पौधों में देखने को मिलेगा। जिसमें मैं आपको कुछ पाँच ज़रूरी चीज़ें बताऊँगा, छह टॉपिक्स में मैं इन्हें कवर करूँगा। अगर आपने वीडियो पूरी देखनी है तो आपको पता चलेगा कि क्या क्या ज़रूरी चीज़ें हैं जो हमें करनी चाहिए जिससे कि हमारे पौधों को बरसात का ज़्यादा से ज़्यादा लाभ मिल पाए, कोई नुकसान ना हो। तो वीडियो में आखिर तक बने रहे, कोई पार्ट स्किप मत कीजिएगा। आइए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं, जिसमें पहला टॉपिक जो है वो ये है कि हमें अपने पौधे की जो गमलों की गुड़ाई है वो हर पंद्रह दिन में, दस से पंद्रह दिन में एक बार करते रहना है और गुड़ाई करने के साथ साथ इस प्रकार से जो घास फूस हैं, जो वीड्स हैं, इन्हें हमें निकालते रहना है। क्योंकि दोस्तों आप सभी को पता है बारिश में नाइट्रोजन, बारिश की पानी में नाइट्रोजन की मात्रा काफ़ी अच्छी होती है, जिसकी वजह से पौधों की ग्रोथ काफ़ी अच्छे से होती है। पर जो ये वीड्स अगर हम नहीं निकालेंगे इन्हें समय से, तो इनकी भी ग्रोथ काफ़ी ज़्यादा होती है और ये बहुत ही तेज़ी से ग्रोथ करते हैं और पौधे की न्यूट्रिशन को जो है शेयर कर लेते हैं। तो पौधों का जो भोजन होता है उसे ये शेयर करते हैं, तो उससे बचाने के लिए हमें इन्हें टाइम से निकालते रहना है और 10 से 15 दिन में एक बार मिट्टी की गुड़ाई जरूर करनी है। साथ में दोस्तों जो ये सूखे पत्ते होते हैं या फिर और भी आ, कुछ चीज़ें होती हैं जो हमारे गमलों की मिट्टी में गिरी होती है, तो इन्हें हमें निकाल लेना है, क्योंकि बारिश का पानी जब पड़ता है और ये पत्ते इसमें गलते हैं, सड़ते हैं, तो इससे फंगस पैदा होता है। इन्हें साफ करने के बाद दोस्तों ये जो चीज़ें इकट्ठा होती हैं, घास फूस हो या सूखे पत्ते, मैं इन्हें फेंकता नहीं हूँ। मैं इन्हें अपने जो कंपोस्ट बिन है मेरी, अगर आप कंपोस्ट बनाते हैं तो उसमें आप यूज कर सकते हैं। इसमें काफ़ी अच्छी न्यूट्रिशन वैल्यू होती है जो कि डिकम्पोज होकर हमारे पौधों के लिए बहुत ही लाभदायक होती है। तो मैं आपको अपना कंपोस्ट बिन दिखाता हूँ। ये देखिए, ये थर्माकोल का बॉक्स है जिसे मैंने कंपोस्ट बिन बना रखा है। आपको दिखाऊं, इसमें देखिए काफ़ी अच्छे से मेरे कंपोस्ट रेडी होते हैं। तो इन्हें मैं इसमें डाल दूंगा। ये देखिए, इन्हें इसमें हम डाल देंगे और डाल के वापस से कंपोस्ट बिन को ढक देंगे। तो ये हमारे साथ के साथ काफ़ी अच्छे से कंपोस्ट बनती रहेगी। अब दोस्तों जो दूसरा ज़रूरी काम है वो मैं आपको दिखाऊं। इस प्रकार से देखिए, जो गमले के नीचे की जो पत्तियां होती हैं पौधों में, ये मिट्टी से टच कर रही होती हैं या मिट्टी के आसपास होती हैं, तो उन्हें आपको रिमूव कर देना है। इससे जो फ़ायदा होता है वो ये होता है दोस्तों कि जब मिट्टी में मिट्टी गीली होती है, बारिश में कई कई दिन तक गीली रह जाती है, तो मिट्टी से जो पत्तियां मिट्टी में टच होती हैं उससे पत्तियों में फंगस होता है, पत्तियां सड़ती हैं और उससे मिट्टी में बीमारी पैदा होती है। साथ के साथ वो पौधों में भी फंगस का कारण बनती हैं। इस वजह से हमें नीचे से जो जो भी पौधे हमारे मिट्टी में जिनकी पत्तियां टच हो रही, जिन भी पौधों की, उन सभी को आपको नीचे से रिमूव कर देना है, जिससे कि बीमारी पौधों में ट्रांसफ़र ना हो पाए, फंगस पैदा ना हो पाए। साथ में जो हमारे ऊपर के फूल बन के ख़त्म हो चुके हैं या टहनियाँ भी ड्राई हो रही हैं, उन सभी को आपको रिमूव कर देना है, जिससे कि जो पौधा हमारा है वो एनर्जी जो है सही जगह पे लगाए। इस प्रकार से देखिए, जैसे हमारे गुलाब के फूल हैं, ये ये ड्राई हो चुके हैं, इन्हें हमें सबको इस प्रकार से रिमूव कर देना है। इससे रिमूव करने से पौधे में नई ग्रोथ आएगी और पौधा अपनी एनर्जी को अपनी नई ग्रोथ में लगाएगा, ना कि पुराने फूल को सीड्स पॉट बनाने में। तो ये दूसरा ज़रूरी काम है। इसके बाद आते हैं तीसरे वर्क पे, जो कि बारिश शुरू होते होते आपको ज़रूर करनी है, वो है कंपोस्टिंग। अब दोस्तों कंपोस्टिंग के बारे में मैं आपको बता दूँ, हैवी कंपोस्टिंग आपको बारिश के मौसम में बिल्कुल नहीं करनी है, या फिर आप यूँ कह लीजिए आपको जो भी कंपोस्ट देनी है ड्राई कंपोस्ट देनी है और लिक्विड कंपोस्ट से पूरी तरह से बचना है, क्योंकि बारिश का पानी ऑलरेडी बहुत ज़्यादा होता है, जिससे गमले की मिट्टी गीली होती है और लिक्विड कंपोस्ट जो हमारा होता है वो वेस्ट होता है, कोई फ़ायदा उससे पौधों को नहीं मिलेगा। अब जब बारिश शुरू हो रही होती है तो उस टाइम पे ऐसे में आपको दो चीज़ें मैं आपको बता दूँ, देना है। जिसमें पहला ये देखिए जाइम है मेरे पास दोस्तों, अगर आपके पास जाइम नहीं है तो आप सीवीड का ग्रेनुअल दे सकते हैं। और दूसरी चीज़ ये नीम खली, नीम खली जब आपकी मिट्टी में रहेगी तो वो मिट्टी को फंगस से बचाती रहेगी। तो फंगस, ये बारिश में फंगस की समस्या काफ़ी ज़्यादा मिट्टी में होती है, इसकी वजह से हमें नीम खली का उपयोग करना है और साथ में जाइम। इसके अलावा अगर आप चाहें तो बीच बीच में आप वर्मी कंपोस्ट या काउडंग कंपोस्ट भी यूज कर सकते हैं, साथ में बना हुआ किचन कंपोस्ट भी आप यूज कर सकते हैं अपने गमलों में। तो मैं जो दे रहा हूँ वो जाइम आप देख लीजिए इस प्रकार से गमले की मिट्टी में इसे स्प्रिंकल कर देना है और साथ के साथ एक मुट्ठी हर गमले में नीम खली, जिससे कि आपके पौधे मिट्टी में कोई बीमारी ना हो पाए। तो ये दो चीज़ें बहुत ही ज़रूरी हैं, अगर आप नहीं करते हैं तो ज़रूर करिएगा, फिर आपको इसका असर देखने को मिलेगा। अब दोस्तों आ जाते हैं चौथे काम पे, जो कि है जिसका हम सभी काफ़ी टाइम से इंतजार कर रहे थे। अब बारिश शुरू हो गई है तो हम सभी को ये काम अभी कर लेना चाहिए, जिससे कि आपको इसका बेहतर रिजल्ट अपने पौधों में देखने को मिले। जो है प्रूनिंग, सॉफ्ट हो या हार्ड प्रूनिंग, दोनों आप इस समय कर सकते हैं। साथ में जो पौधा आपका रूट बाउंड हो रहा है, उसमें ग्रोथ नहीं हो रही है, उसकी आप रिपॉटिंग भी इस समय कर सकते हैं। आपके पौधे में काफ़ी अच्छी ग्रोथ उसके बाद निकल के आएगी। तो मेरे ये गुलाब के पौधे हैं जो काफ़ी सूरज में रह रह के धूप में ड्राई हो रहे हैं, मैं इनकी प्रूनिंग कर रहा हूँ। इस प्रकार से देखिए, आप भी अभी प्रूनिंग कर सकते हैं, जिससे आपके पौधे की जो ग्रोथ है वो काफ़ी अच्छे से निकल के आएगी। तो सॉफ्ट या हार्ड कोई भी प्रूनिंग जैसा आपके पौधे की डिमांड है उस हिसाब से आप अभी ज़रूर कर लें।
तो इस प्रकार से आपके पौधे में भी काफ़ी अच्छी ग्रोथ होगी। तो और साथ में रिपॉटिंग, अगर आपके पौधे में रूट बाउंड हो गया है, पौधे की ग्रोथ अच्छी नहीं चल रही है, तो आप पौधे को रिपॉट भी कर सकते हैं। अभी बहुत ही सही समय है इसके लिए। इसके बाद दोस्तों जो ये फूल में हमारे देखिए सूख गए हैं, खराब हो रहे हैं, इन्हें हम हटाते रहेंगे। इन्हें हटाना बहुत ही ज़रूरी है, वरना बारिश में इसकी वजह से फंगस ज़रूर पैदा हो जाता है और ये बीमारी धीरे धीरे पूरे पौधे में फैल जाती है फंगस। अब दोस्तों इतना सब कुछ करने के बाद जो सबसे ज़रूरी काम है बारिश में वो होता है फंगिसाइड पाउडर का उपयोग करना। क्या होता है दोस्तों, कई दिनों तक की बारिश के बाद पौधों में पानी पत्तियों पे काफ़ी टाइम तक लगा होता है और फंगस कई जगह से अपना रास्ता बना लेते हैं पत्तियों के सड़ने की वजह से या मिट्टी में पानी जमा होने की वजह से। तो इससे बचने के लिए आपको देखिए ये दस से आठ से दस ग्राम ये फंगिसाइड पाउडर, कोई भी पाउडर आप ले सकते हैं फंगिसाइड, और इसे आप मिट्टी में और पौधों पे स्प्रिंकल स्प्रे भी कर सकते हैं। अब इसके लिए जो ज़रूरी चीज़ है कैसे करना है और कब करना है, तो दोस्तों जब आपके यहाँ बारिश दो से तीन दिन की बारिश होने के बाद थोड़ा मौसम आपको लगे कि बारिश रुकी हुई है और मिट्टी, जब मिट्टी में आप दे रहे हैं तो मिट्टी हल्की सी ड्राई अगर नज़र आती है तो ऐसे टाइम पे आप इसको मिट्टी में दे सकते हैं या फिर पौधों पे स्प्रे कर सकते हैं। इससे जो फंगस बारिश की वजह से अगर फंगस लग रहा है, पत्ते सड़ रहे हैं और मिट्टी में फंगस बन रहा है तो वो ख़त्म हो जाएगा। तो इसे आपको 15 से 20 दिन में एक बार इस प्रकार से फंगिसाइड पाउडर का उपयोग करते रहना है, जिससे <clears throat> मिट्टी में या पौधों की पत्तियों से सड़ने से कोई भी फंगस आपके पौधों में ना लगे। अब ये दोस्तों पाँच जरूरी काम हो गए जो garden में आपको बारिश में जरूर करने चाहिए, जिससे कि आपको इसका बेटर रिजल्ट देखने को मिले। अब हम बात करते हैं छठे जरूरी टिप्स पे कि इसके बिना आपको गार्डनिंग छत पे कम से कम Terrace gardening तो नहीं ही कर सकते हैं। तो क्या होता है, जो ये ड्रेनेज होल होता है हमारा छत पर से पानी निकलने का, धूप काफ़ी थी, पत्तियाँ पीली पड़ती रहीं और गिरती रहीं। तो जब बारिश का पानी गिरता है तो चारों तरफ से पत्तियाँ और मिट्टी बह के आके ड्रेनेज होल के पास फंसती हैं। तो इन्हें आपको रेगुलर टाइम पे साफ करते रहना है। मैं देखिए साफ करके रखा हूँ तो मेरे garden में आपको पत्तियाँ इधर नहीं दिखेंगी। जैसे ही बारिश स्टार्ट हुई मैंने सारी पत्तियों को कलेक्ट कर लिया और उन्हें अपने कंपोस्ट बिन में डाल दिया। तो ऐसे इसे साफ करके रखना है। अगर आप साफ नहीं करोगे तो यहाँ पे आके पत्तियाँ, सूखी पत्तियाँ फंस जाएँगी और जो बारिश का पानी होगा वो आपके छत पे इकट्ठा होगा, ड्रेनेज होल के रास्ते निकलेगा नहीं। अगर पानी नहीं निकलेगा तो गमले की जो मिट्टी है वो जल्दी सूखेगी नहीं पानी जमा होने की वजह से, और मच्छर और साथ में फंगस भी पैदा होते रहेंगे। तो इसकी रेगुलर टाइम पे सफाई आपको जरूर करनी है, ये बहुत ही जरूरी काम है। अब दोस्तों ये छह टॉपिक हो जाने के बाद मैं एक आपको एक्स्ट्रा टिप दे रहा हूँ, जो कि ये है कि जैसे जो आपके सकुलेंट पौधे एडेनियम हो गया या फिर पोर्टुलाका हो गया, जो ज़्यादा पानी को पसंद नहीं करते हैं तो इन्हें बारिश शुरू की दो तीन बारिश में इस पौधे को छोड़ दें आप, इनमें दो तीन बारिश अच्छे से लगने दें। उसके बाद जब आपको लग जाए कि दो तीन बारिश इनमें लग गई पानी, उसके बाद आप इन्हें ऐसी जगह पर रखें जहाँ धूप तो आए पर बारिश का पानी कॉन्टिन्यूस इनमें ना गिरता रहे, क्योंकि अगर डायरेक्ट कॉन्टिन्यूस पानी इसमें बारिश का गिरता रहेगा तो ये फिर ख़राब होने लग जाते हैं। तो दो तीन बारिश के बाद इन्हें आप ऐसी जगह पर रख दें जहां धूप मिलती रहे इन्हें, पर बारिश का पानी लगातार ना मिले। तो ऐसे कुछ ज़रूरी चीज़ें हैं, काम है जो आप करके इस बारिश में, mansoon में अपने garden को और भी अच्छे से हरा भरा और बारिश का लाभ पौधों को दे सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी, जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। कोई सवाल हो गार्डनिंग से तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, हम उसका उत्तर आपको देते रहेंगे।